Hello guys, welcome to THECARSHOW. आज आपके सामने है all new 2023 Toyota Urban Cruiser Hyryder. Toyota Urban Cruiser Hyryder का प्राइस 10.48 लाख रुपीस से स्टार्ट होता है और ज़्यादा है 18.99 लाख रुपीस तक। इस कार के अंदर आपको यहाँ पे दो इंजन ऑप्शंस ऑफर किए जाते हैं। पहला आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है मारुति की तरफ से 1.5 लीटर का के वन फाइव सी सीरीज़ का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन, और दूसरा आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है टोयोटा की ही तरफ से 1.5 लीटर का ही 3 सिलेंडर प्योर हाइब्रिड इंजन। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले इसके प्योर हाइब्रिड इंजन के मिडल वेरिएंट जी के बारे में, जिसका कि ना एक्स शोरूम प्राइस है 17.49 लाख रुपीस। वैसे इस कार के अंदर आपको यहाँ पे टोटल 4 वेरिएंट्स ऑफर किए जाते हैं, जो कि है E, S, G और V। E इसका बेस वेरिएंट है और V इसका टॉप एंड वेरिएंट है। जो आपको यहाँ पर हाइब्रिड इंजन इस कार में मिलता है उसके अंदर आपको यहाँ पे तीन ही ऑप्शंस मिलते हैं, S, G एंड V। ये आप अभी यहाँ पर G हाइब्रिड वेरिएंट देख रहे हैं ब्लैक कलर के अंदर, जो ना काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लग रही है। इसके अगर इंजन की बात की जाए सबसे पहले तो यहाँ पर जो आपको इसके अंदर 1.5 लीटर का टोयोटा की तरफ से प्योर हाइब्रिड इंजन ऑफर किया जाता है, वो यहाँ पर प्रोड्यूस करता है अराउंड 92 PS की पावर और 122 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क, और इसकी ए आर ए क्लीन माइलेज है 27.97 किलोमीटर्स पर लीटर। यहाँ पर जो आप पीछे ऑरेंज में पाइप्स देख रहे हैं इसकी बैटरी और मोटर्स के कनेक्शन के लिए, बाकी इंसुलेशन वगैरह आपको यहाँ पर इसमें प्रॉपर प्रोवाइड की जाती है। एंड ओवरऑल इंजन और मोटर की कंबाइंड पावर आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाती है 116 PS। एंड ड्राइव रिव्यू भी मैं ऑलरेडी इस कार का बना चुका हूँ, नीचे आपको इस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। बाकी अब बात कर लेते हैं सबसे पहले इस कार के फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इसमें देखने को मिल जाता है टोयोटा का लोगो। यहाँ पर आपको इसमें कुछ इस तरह की इसकी फ्रंट ग्रिल दी जा रही है, जो कि आती है टेक्सचर डिजाइन के साथ। क्रोम इंसर्ट्स आपको यहाँ पर इसमें दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको इसमें एलईडी डीआरएल्स और साइड टर्न इंडिकेटर्स का मिल जाता है, जो कि ड्यूल फंक्शन में। नीचे आपको यहाँ पर इसमें एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प ऑफर किया जा रहा है। यहाँ पर आपको सिंगल एलईडी ही इसमें ऑफर की जा रही है, जो कि ना क्रोम सराउंडिंग्स के साथ पूरी की पूरी एज स्टैंडर्ड ही आती है हाइब्रिड वेरिएंट के अंदर। फॉग लाइट का ऑप्शन आपको यहाँ पर इस कार में ऑफर नहीं किया जा रहा है। एंड जो स्किड प्लेट है वो आपको यहाँ पर इसमें ग्रे कलर में मिल जाएगी। फ्रंट ग्रिल आपको यहाँ पर इसमें ब्लैक कलर में ही प्रॉपर प्रोवाइड की जाती है। बाकी अगर इसके साइड प्रोफाइल की बात की जाए तो साइड में ना आपको यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं 17 इंचेस के डायमंड कट अलॉय व्हील्स, जैसे कि आपको इसके टॉप एंड वेरिएंट के अंदर मिलते हैं। टायर प्रोफाइल आपको यहाँ पर इसमें मिलती है two one five sixty R seventeen. And base variant से इस कार के आपको यहाँ पे ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स और 17 इंचेस के टायर्स ऑफर किए जा रहे हैं। फुल बॉडी क्लैडिंग आप यहाँ पर इस कार की देख सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात की जाए तो इस कार की ग्राउंड क्लियरेंस है 210 mm। यहाँ पर आपको इसके साइड टर्न इंडिकेटर इसके ओवरवीएम के ऊपर ही दिया जा रहा है। एंड ओवरवीएम्स को आप यहाँ पे इसमें इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट एंड फोल्ड कर सकते हैं।
नीचे आपको यहाँ पर इसमें हाइब्रिड की बैजिंग मिल जाएगी। बाकी क्रोम विंडो लाइनिंग आपको यहाँ पर इसमें ऑफर की जा रही है। बॉडी कलर डोर हैंडल्स आपको यहाँ पर मिलते हैं, जिनके ऊपर ना आपको यहाँ पर एक वेस्ट सेंसर भी दिया जाता है। ग्रीन टिंटेड ग्लासेस आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाते हैं, जो कि ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। ऊपर आपको यहाँ पर इसमें रूफ रेल्स दी जा रही हैं। सनरूफ का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाता है। मैसिव पैनोरामिक सनरूफ आपको यहाँ पर इस कार में ऑफर की जाती है। पीछे आपको यहाँ पर इसमें शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। ब्रेक लाइट आपको यहाँ इसके स्पॉइलर पर ही दिया गया। रियर वाइपर वॉशर डिफॉगर आपको यहाँ पर इसमें तीनों चीज़ें मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको सेंटर में इसमें दिया गया है टोयोटा का लोगो। क्रोम प्लेट आप यहाँ पर इसकी पूरी देख सकते हैं। टेल लैम्प्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आपको इस कार के अंदर full LED tail lamps offer की जाती है, जो कि ना काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। नीचे आपको इसके मिल जाती है जी हाइब्रिड की बैजिंग, साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका side turn indicator, reverse parking light और एक रिफ्लेक्टर। एंड ये वाली लाइट्स ना आपको यहाँ पे इसमें हेलोजन में ही दी जाती है। बाकी चार पार्किंग सेंसर्स आपको यहाँ पर इस कार में एज स्टैंडर्ड ऑफर किए जा रहे हैं। और इस जी वेरिएंट के अंदर ना आपको यहाँ पर इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिल जाता है। अगर आप इसका टॉप एंड वेरिएंट वी लेंगे तो उसके अंदर आपको 360 व्यू के लिए भी चार कैमरास मिल जाएंगे। बाकी नीचे आपको ग्रे कलर के अंदर इसकी पूरी स्किड प्लेट ऑफर की जा रही है। और अब ना एक बार जल्दी से चल लेते हैं कार के अंदर एंड चेक कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर्स को भी। तो गाइस सबसे पहले तो ये इसका ड्राइवर साइड डोर, जिसके ऊपर कि आपको यहाँ रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया। डोर पैड की अगर बात की जाए तो कुछ इस तरह की आपको यहाँ पर इसमें कंप्लीट ऑफर किया जा रहा है। ड्यूल टोन के अंदर आपको ये मिलेगा। क्रोम डोर हैंडल आप यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं। यहाँ पर आपको इसमें ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग दी जा रही है। लेदर इंसर्ट्स आपको यहाँ इसमें मिल जाएंगे पूरे के पूरे। बॉटल होल्डर, स्पीकर, ट्विटर आपको यहाँ सब कुछ इसमें मिल जाता है। सीट एडजस्टमेंट की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप इस वेरिएंट के अंदर या बेस वेरिएंट के अंदर से इस कार के अंदर सीट्स को मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं, जिनकी आप यहाँ पे हाइट को भी एडजस्ट करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। बाकी कुछ ऐसा आपको यहाँ पे फर्स्ट लुक मिलने वाला है इसके डैशबोर्ड का। बाकी ना अब एक बारी चलते हैं कार के अंदर एंड ना अंदर आती सबसे पहली चीज मैं यहाँ पर इसमें स्प्रे करूंगा इन्वॉल्व का Black Stone carperfume. इसके साथ ना यहाँ पर आपको एक हैंगिंग टैग भी मिल जाता है, जिसके ऊपर कि आपको यहाँ पर इस परफ्यूम को दो से तीन बार कुछ इस तरीके से स्प्रे करना होता है। उसके बाद इसकी पूरी फ्रेग्रेंस कार के अंदर फैल जाएगी। बाकी फ्रेग्रेंस की अगर बात की जाए तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग फ्रेग्रेंस आपको यहाँ पर इस परफ्यूम से मिल जाती है, जो कि ना आपको एक बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग एंड बढ़िया सा एहसास दिलाने वाली है। और ये परफ्यूम ना easily around two to three months तक लास्ट कर जाएगा अगर आप इस तरह की कार में इसको यूज़ करते हैं तो। ज़रूर से जाकर इसे बाय करें, लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी इसे फिलहाल यहाँ पर रखते हैं एंड यहाँ से उठा लेते हैं इस कार की कीज़ को। तो नहीं, यहाँ पर आपको इस कार के अंदर कुछ इस तरह की कीज़ मिल जाती है, जो कि आती है लॉक और अनलॉक के ऑप्शन के साथ। यहाँ पर आपको इसमें मिलता है पावर का बटन, नॉर्मल के अंदर आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप वाला लिखा मिलेगा, यहाँ पर हाइब्रिड के अंदर आपको पावर लिखा हुआ मिलता है। यहाँ पर आपको इसके अंदर कुछ इस तरह का इसका कंप्लीट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ पर इस कार में ऑफर किया जा रहा है। बाकी डोर अब बंद कर लेते हैं, आवाज़ यहाँ पे बंद हो जाएगी। साइड पर आपको यहाँ पे चार्ज, इको, पावर मीटर्स दिए गए। साइड पर आपको यहाँ पे फ्यूल मीटर और साथ ही इंजन टेम्परेचर मीटर मिल जाता है। ऊपर आपके यहाँ पे एच यू डी इसमें दी जाती है। स्टीयरिंग व्हील आपके यहाँ पे कार का कुछ ऐसा इसका कंप्लीट मिल जाता है। लेदर आप आपको यहाँ नहीं मिल रहा, अपर वेरिएंट के अंदर आपको लेदर आप मिल जाएगा। क्रूज कंट्रोल आपके यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको मीडिया कंट्रोल्स दिए गए नीचे की तरफ। एम I D screen के कंट्रोल्स आपको यहाँ पर इस साइड पर मिलते हैं। यहाँ से आप इसकी पूरी एम I D को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अलग अलग इसमें ऑप्शंस मिल जाते हैं। बाकी ओवरऑल अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी आपको यहाँ पर इसकी एम I D के अंदर इंफॉर्मेशन मिल जाती है। बाकी स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट भी यहाँ पे आप चेक कर लेते हैं, तो इसे आप यहाँ पे टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों ही वेज में एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे आपके यहाँ पे ब्लूटूथ कंट्रोल्स दिए गए हैं। पीछे आपको हेडलैम्प के लिए टॉगल मिलेगा। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आपको यहाँ इस वेरिएंट के अंदर मिल जाते हैं। इस साइड पर आपको फ्रंट और रियर वाइपर के लिए टॉगल दिया जा रहा है। एक एसी वेंट मिलता है, एच यू डी के आपको यहाँ कंट्रोल्स मिलता है, हेड रेट लेवल दिया गया। यहाँ पर आपको इसमें बोनट ऑफ फ्यूल को ओपन करने के लिए ऑप्शन मिलता है। नीचे आपको यहाँ पे पेडल्स मिल जाता है, डेड पेडल भी आपको यहाँ पर इसमें ऑफर किया जा रहा है। बाकी एच यू डी की अगर बात करें तो उसके लिए यहाँ पर कार को स्टार्ट करना पड़ेगा। एंड ना मैं डोर एक बार ही खोल रहा हूँ ताकि आपको इंजन नॉइस के बारे में पता लग पाए। तो यहाँ पे मैंने कर दिया कार स्टार्ट, कार स्टार्ट है एंड बिल्कुल भी कोई नॉइस नहीं है कार के अंदर। क्यों? क्योंकि ये हुई है अभी ईवी मोड के अंदर स्टार्ट, मतलब बैटरीज पे इंजन इसका स्टार्ट हो चुका है। मतलब आपको मैं थोड़ी चला के भी दिखा देता हूँ। जैसे अब मैं यहाँ पर इसे डी पे करूँगा, कोई नॉइस नहीं है, ब्रेक छोड़ते ही कार आगे चलने लग गई है। ठीक है, तो बिल्कुल नॉइस नहीं है यहाँ पर। रिवर्स भी कर लेते हैं। कैमरा आपको यहाँ पर इसमें कुछ इस तरह का ऑफर किया जा रहा है। 360 व्यू आपको यहाँ नहीं मिलेगा इस वेरिएंट के अंदर, बट ओवरऑल क्वालिटी कैमरा की काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। एंड अब कार मैंने यहाँ पर थोड़ी पीछे भी कर लिया, पी मोड पे इसको डाल देते हैं। एच यू डी के लिए मेनली यहाँ पे कार स्टार्ट की थी, तो एच यू डी यहाँ पर कुछ इस तरह से वर्क करेगी। इसको जैसे ही लॉन्ग प्रेस करेंगे यहाँ पर एच यू डी इसकी ओपन अप हो जाती है। एंड इसके अंदर आपको यहाँ पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जैसे कि आपको आरपीएम मीटर मिल जाता है, स्पीडोमीटर मिल जाता है, कार खुली है बंद है वो दिख जाएगा, लो फ्यूल की वार्निंग आप यहाँ पर इसकी देख सकते हैं, कुछ इस तरह से आपको ये मिल जाती है। बाकी इसके अलावा आप यहाँ पर बाकी की इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, टाइम, गियर वगैरह आपको सब कुछ इसमें मिल जाता है। और अगर बात की जाए इंजन के ऑन होने की, तो इंजन को भी एक बार यहाँ पे ऑन कर लेते हैं। तो पी मोड पे ही है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे रेफ कर लूँगा और शायद फिर उससे इंजन स्टार्ट हो जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे इंजन स्टार्टअप हो चुका है इस कार का। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ रेडी लिखा है, ईवी यहाँ से जा चुका है। और ये इसलिए हो क्योंकि मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इसे रेव किया था। एंड अब बंद कर देते हैं एक बारी कार को और बात कर लेते हैं यहाँ पर इस स्क्रीन के बारे में। तो नहीं, यहाँ पर आपको इसके अंदर 9 इंचेस की स्क्रीन सेंटर में ऑफर की जा रही है, जो कि आती है काफ़ी सारे फीचर्स के साथ। इसके अंदर ना आपको यहाँ पे एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों ही ऑफर किए जा रहे हैं। एंड सॉफ्टवेयर अपडेट के थ्रू वो वायरलेसली भी यहाँ पर वर्क करेंगे इस कार के अंदर। और आपके यहाँ पर A M, F M, Bluetooth, U S B तो मिलता ही है। कार के रिलेटेड भी आप यहाँ पर सभी के सभी ड्राइव इन्फॉर्मेशन इसमें चेक कर सकते हैं। नीचे आपको यहाँ पर दो एसी वेंट्स मिलेंगे, हज़ार लाइट का यहाँ पर इसमें स्विच दिया गया। ग्लॉसी ब्लैक टचेस आप यहाँ पर इसके पूरे देख सकते हैं, ग्लॉसी ब्लैक यहाँ पर आपको यहाँ पर इसमें पूरे दिए जा रहे हैं। बाकी ओवरऑल इंटरफेस इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया यहाँ पर आप देख ही सकते हैं इसे। एंड साउंड क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है इस कार की।
एंड नीचे फिर आपके यहाँ पर इसमें एसी कंट्रोल्स मिलते हैं। फुल्ली ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपके यहाँ पर इसमें बेस वेरिएंट से ही ऑफर किया जा रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। बाकी फिर आपके यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग पैड भी इसमें दिया जा रहा है। ट्वेल्व वोल्ट्स का पावर सॉकेट, ट्रैक्शन कंट्रोल का स्विच, यहाँ पर आपको यूएसबी का पोर्ट मिलता है। गियर लेवर आपको यहाँ कुछ ऐसा मिलेगा, पी आर एन डी और बी। एंड रिवर्स गियर लगाने पे आपको कैमरा मिल जाता है, जो कि मैं आपको ऑलरेडी दिखा ही चुका हूँ। बाकी सेंसेस का भी आपको यहाँ पर डिस्प्ले साइड पर इसका मिल जाएगा। ईवी मोड, ड्राइव मोड आपको यहाँ पर इसमें दो मोड्स मिलते हैं। ईवी मोड के अंदर कार मेनली ट्राई करेगी ये ज़्यादातर ईवी मोड पर ही चलती रहे। बाकी ड्राइव मोड के अंदर आपको यहाँ पे तीन मोड्स मिल जाएंगे। पहला आपको यहाँ पर इसमें मिलता है पावर मोड, दूसरा मिलता है इको मोड, तीसरा आपको यहाँ पे नॉर्मल मोड मिलता है। तो तीन मोड्स के अंदर आपको मिल जाती है। हैंड ब्रेक दी गई है, दो बॉटल होल्डर्स मिलते हैं जिनमें से एक के अंदर आप रख सकते हैं इन्वॉल्व का ब्लैक स्टोन carperfume. बाकी कुछ इस तरह की पैकेजिंग आपको यहाँ पर इसकी मिल जाती है। एंड आर्मरेस्ट आपको यहाँ पर इसमें दिया जा रहा है स्टोरेज स्पेस के साथ जो आता है, कुशनिंग भी आपको यहाँ पर इसमें ऑफर की जाती है। एंड अगर बात की जाए सीट्स के बारे में तो यहाँ पर आपको इस कार के अंदर कुछ इस तरह की सीट्स ऑफर की जाती है जो कि आती है ब्लैक एंड ब्राउन कलर के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं फैब्रिक सीट्स आपको यहाँ पर इसमें ऑफर की जा रही है। टॉप एंड के अंदर आपको लेदर सीट्स मिल जाएंगी, प्लस वेंटिलेशन का भी फंक्शन मिलेगा, इसके अंदर आपको वो चीज़ नहीं मिलती है। बाकी कुशनिंग एंड कंफर्ट इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, मतलब इस सेगमेंट के बेस्ट कुशनिंग एंड कंफर्ट में कोई इस कार की लगती है। एम्बिएंट लाइटिंग भी यहाँ पर इसमें ऑफर की जा रही है। बाकी ना इस वेरिएंट के अंदर एक छोटा सा डिसएडवांटेज भी है जो कि सीट्स के रिलेटेड है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि ना इन सीट्स के साइड्स पर आपको यहाँ पे एयरबैग मिलते हैं। एयरबैग मिलते हैं वो तो अच्छी बात है, एयरबैग की वजह से ना आप यहाँ पर इसके ऊपर लेदर सीट कवर्स इंस्टॉल नहीं कर पा-, पाओगे। अगर सीट कवर्स इंस्टॉल करवाई तो एयरबैग की फंक्शनिंग पे इफेक्ट पड़ेगा, तो फैब्रिक में ही आपकी इस तरीके में ही जी वेरिएंट के अंदर ये रखनी पड़ेंगी। बाकी सेफ्टी के अंदर ना आपको यहाँ पे सिक्स एयरबैग्स मिलते हैं, फ्रंट टू एयरबैग्स आपको यहाँ मिल जाएंगे। साइड्स में पिलर्स पर आपको यहाँ पर इसमें एयरबैग दिए जा रहे हैं और सीट्स पे भी आपको यहाँ एयरबैग मिल जाते हैं। और आपको यहाँ ए बी एस और आपको यहाँ A B S visibility, brake assist, ISOFIX seat mount, traction control, ये सब फीचर्स भी इस कार में मिल जाते हैं। लेदर पैडिंग आपको यहाँ पर इसमें पूरी दी जा रही है, काफ़ी ज़्यादा ये बढ़िया ओवरऑल लगती है। लेदर पैडिंग आपको वहाँ पे मिल जाएगी। ग्लव बॉक्स आपको यहाँ कुछ इतने साइज़ का इसमें मिल जाता है। AC vent glossy black surroundings के साथ आता है। यहाँ पर आपको ऑटो डिमिंग आईआरवीएम दिया गया, जिसके पीछे की इन्वॉल्व का आप टैग लगा सकते हैं। बाकी यहाँ पर सनग्लास होल्डर है, दो रूफ लाइट्स हैं जो कि हेलोजन में है। इस साइड आपको सनशेड के अंदर वैनिटी मिरर मिल रहा है लाइट के साथ। सेम ही सेटअप आपको यहाँ पर भी इसमें देखने को मिल जाता है। एंड सनरूफ की अगर बात की जाए तो मैसिव पैनोरामिक सनरूफ आपको यहाँ पर इसमें ऑफर की जा रही है, जो कि आती है one touch open and one touch close function के साथ। तो पहले इसका आगे वाला ग्लास खुलेगा, फिर पीछे वाला खुलेगा। तो ये भी एक चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है मेरे को इस कार की। एंड ओवरऑल ना कुछ इतनी ये वाइड ओपन हो जाती है। बाकी इसको फिलहाल अभी खुले रहने देते हैं और चलते हैं इस कार की बैक सीट में एंड चलकर चेक कर लेते हैं इसका बैक सीट का भी कंप्लीट कंफर्ट।
तो ये है गाइस इस कार का बैक डोर। बाकी सनरूफ आपको एक बार ऊपर से दिखा देता हूँ, खुलने के बाद कुछ ऐसा आपको यहाँ व्यू मिलने वाला है इसका। एंड डोर पैड की अगर बात की जाए तो कुछ इस तरह का आपको ये डोर पैड कंप्लीट इसका मिलने वाला है। लेदर पैडिंग आपको यहाँ पर इसमें पूरी मिल जाएगी। ग्लॉस ब्लैक टचेस आपको यहाँ दिया गया, क्रोम डोर हैंडल आपको मिल जाता है, नीचे बॉटल होल्डर स्पीकर यहाँ पर आपको इसमें मिल जाएगा। डोर ओपनिंग की बात करें तो ये वाला डोर जो है काफ़ी ज़्यादा वाइड ओपन हो जाता है, तो कार के अंदर एंटर एग्जिट करने में आपको यहाँ पे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अंदर आती है आपको यहाँ पर इसमें देखने को मिलते हैं तीन एडजस्टेबल टाइप के हेडरेस्ट आर्मरेस्ट भी इसके अंदर ऑफर किया जा रहा है, जो कि ना आपको बेस वेरिएंट इस कार में मिल जाता है। बाकी दो बॉटल होल्डर्स के साथ ही आता है एंड ऊपर आपको ये लॉक करने का इसमें भी ऑप्शन मिल जाता है। सीट्स आपको यहाँ कुछ ऐसी इसकी दी जा रही हैं, आइसोफिक्स सीट माउंट्स आपको यहाँ पर इसमें मिल जाते हैं। और ना यहाँ पर आपको इसके अंदर इसमें रियर एसी वेंट्स भी मिल रहे हैं और साथ ही दो आपको यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट्स मिल रहे हैं, एक है टाइप सी और एक है type A. And map pockets आपको यहाँ इसमें मिल जाएंगी। डैशबोर्ड लुक आपको यहाँ पे कार का कुछ ऐसा इसका कंप्लीट मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। ऊपर सनरूफ का व्यू आपको यहाँ कुछ ऐसा मिलेगा एंड वन टच में ना आप यहाँ पर इसकी सनरूफ को बंद भी कर सकते हैं। तो एक बारी मैंने प्रेस कर दी, सनरूफ यहाँ पर बंद हो गई। रूफ लाइट्स आपको यहाँ साइड्स पर इस पर दी जा रही है, जो कि हेलोजन में मिलती है। एंड विंडो ब्लाइंड अगर आपको मतलब इसकी दिखाऊं, मतलब सनरूफ ब्लाइंड जो मेनली आप कहते हैं, तो सनरूफ ब्लाइंड आपको यहाँ कुछ ऐसी मिलती है। थोड़ी सी ये पतले टाइप की दी गई है, बट ठीक है ओवरऑल। बाकी स्पेस की अगर बात की जाए तो गाइस मेरी हाइट सिक्स फीट है एंड जो ड्राइवर साइड सीट है वो मेरे नॉर्मल ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से सेट है और फिर भी मेरे को इस कार के अंदर काफ़ी अच्छा नी रूम और लेग रूम मिल पा रहा है।
और हेडरूम अगर देखें तो हेडरूम यहाँ पे ठीक ठाक से ही ऑफर किया जा रहा है। मतलब अगर आपकी हाइट फाइव
टेन के आसपास है तो आपको यहाँ पे ओवरऑल काफ़ी अच्छा हेडरूम मिल जाएगा। और अब फिर से एक बार चलते हैं कार के बाहर एंड चेक कर लेते हैं इस कार का बूट एरिया। तो गाइस इस कार के ना टेल गेट को ओपन करने के लिए आपके यहाँ मिल जाता है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेल गेट ओपनर बटन, जिसको कि प्रेस करके आप इसका टेल गेट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले बूट में देखने को मिल जाती है इसकी पार्सल ट्रे। बूट इसका थोड़ा सा यहाँ पर कम है नॉर्मल वाले वेरिएंट से, मतलब अगर आप बिना बैटरीज वाला नॉन हाइब्रिड वेरिएंट इस कार का लेंगे तो उसके अंदर आपको थोड़ा सा बूट स्पेस इससे ज़्यादा मिल जाएगा एंड उसका डिफरेंस आप यहाँ पर इसका क्लियरली देख सकते हैं। इसके ना यहाँ पर इसके नीचे की तरफ बैटरीज प्लेस्ड हैं, जो कि मतलब इसके नीचे ही रहती हैं एंड यहाँ पर आपको स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। यहाँ आपको इसमें टूल किट वगैरह दी गई है। बूट लाइट ट्वेल्व वॉट्स का पावर सॉकेट आपको यहाँ मिल जाता है। रियर सीट्स आप यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट वे में फोल्ड कर सकते हैं। बाकी इतनी स्पेस भी ओवरऑल ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। स्पेयर व्हील की अगर बात की जाए तो स्पेयर व्हील आपको यहाँ पे कार का नीचे की तरफ मिलता है, जो कि आपको यहाँ पे सेवनटीन इंचेस का ही ऑफर किया जा रहा है एंड स्टील व्हील मिलता है आपको यहाँ पर इस कार के अंदर स्पेयर व्हील में। और अब बंद कर देते हैं इसके टेल गेट को एंड बात कर लेते हैं इस कार के ऑन रोड प्राइस के बारे में। तो गाइस इस particular car Toyota Urban Cruiser Hyryder G hybrid variant का Ex showroom price है 17.49 लाख रुपीस और ये ऑन रोड आपको चंडीगढ़ में पड़ेगी 19.25 लाख रुपीस की। तो गाइस आपको ये कार कैसी लगी मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और साथ ही आपको नीचे कमेंट सेक्शन में ना लिंक मिल जाएगा involveyoursenses के रेन फॉरेस्ट सीरीज़ के Black Stone Air Perfume का, जिससे कि जाकर ना आप ज़रूर से बाय कर लें। एंड तस्वीर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्रेगरेंस है इसकी। बाकी इस कार के सभी वेरिएंट्स का मैंने डिटेल्ड Walkaround video already बनाया हुआ है, तो आपको सभी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। कंपैरिजन वीडियो इस कार की मैंने सभी की सभी बनाई है, मतलब अलग अलग वेरिएंट्स के साथ, तो वो भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर सकते हैं। और ना एक बारी मैं यहाँ पर इस कार के कलर ऑप्शंस भी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो एक तो आपको यहाँ मिल जाता है Black Colour, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। दूसरा आपको ब्लैक एंड वाइट का ऑप्शन इसमें मिल जाएगा। तीसरा यहाँ पर आपको इसमें सिल्वर कलर का भी ऑप्शन दिया गया है। प्योर वाइट भी आप यहाँ पर इसका देख सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे सिल्वर एंड ब्लैक का ऑप्शन भी मिल जाता है। ब्लैक आप देख ही चुके हैं। बाकी रेड का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है और एक ब्लू कलर भी आता है इसके अंदर, जो कि अभी फ़िलहाल यहाँ पर नहीं है। एंड इन सब के अलावा एक ग्रे कलर रह गया, तो ग्रे कलर भी आप यहाँ पर इसका देख सकते हैं। एंड यही सभी कलर ऑप्शन हैं यहाँ पर। बाकी वीडियो आपको कैसी लगी मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड ऐसी और अमेजिंग वीडियोस अगर आप और देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। Thank you and have a nice day.